I am going to present a monologue, Fakirchand. Thank you. मुझे बहुत फिकर लगे रहती है. हर चीज के मैं फिकर करता हूँ. अब मेरे दोस्ट भी मुझे फिकर संद बुनाने लगे है. मतलब पहले Fakirchand कुकारते थे, अब वो चेंज होके फिकर संद हो गया है. अब इस फकीर चंद से फिकर चंद होने में एक चीज का टोटल योग दान रहा है. पैसा, मनी. हुआ यूँ, कुछ महीनों पहले एक TV reality contest में मैं हिस्सा लिया. और उसमें एक करोड रुपए जीत गया. हाँ, एक करोड. लेकिन उस contest से पहले मुझे अपने आप पर पूरा विश्वास था कि मैं जिन्दगी में कभी कुछ में जीत सकता. रिकॉर्ड ही असरा है, यार. ना कभी स्कूल में कोई scholarship जीता, ना sports में कभी medal. क्लास में भी first नहीं आया, तो टीचरों से जो आधर मिलता ना, वो नहीं जीत सका. लास्ट भी नहीं आया, तो इसलिए मा से साहनों भूती भी नहीं मिली. आस तक हाउस ही नहीं जीता, यार. जुआ, जुआ तो दूर की बात है साथ. स्क्रेच और विन, स्क्रेच और विन कॉंटेस्ट में स्क्रेच कर-कर के, कर-कर के ठब गया, लेकिन कुछ नहीं जीता. अब ऐसे में मेरे जैसा लड़का एक करोर रूपर जीत जाए, तो उसे कैसे फिकर नहीं होगी बना? बताए ज़रा. कैसे फिकर? अरे जो मिला है उसे खुद है नहीं कफी कर? अबियसली. ये पैसा, गाड़ी, confidence, respect, पूजा, मेरी girlfriend. कॉंटेस्ट के एक हपते बाद मैं सिजल गया था. सिजल? जो जुहू में नया पप खुला है ना? अपनी जीत सेलिबरेट करने है. में वहां मिला था पूजा से. मैं हमेशा से पूजा जैसी गर्फिंट चाहता था. हाट. एक्दम हाट. मतलब जब वो मेरे साथ होती है ना? तो पाकी लड़कों की रहा ऐसी जलती है ना? कि उच्छो मान. थैंक्यू.